जब भी हम किसी से बात करते हैं, हम लोगों के कमेंट्स पढ़ते हैं, रिसर्च करते हैं, तो हम लोग ने ये कमेंट्स देखा कि शोएब जो है, जो इतने आगे गए थे झलक हमने, वो अपने डिजिटल फॉलोइंग की वजह से इतने आगे गए, ना कि उनके टैलेंट की वजह से।
बिल्कुल। हम्म बिल्कुल।
ये आप मानती हैं?
कई बार ऐसा हुआ था कि जब हम अपने मतलब फ्रेंड्स को या बोल रहे थे यार मेरे से नहीं होगा, गिव अप कर देते हैं यार, मेरे माइंड में ये सब भी आने लगा था कि यार ऐसे तो झलक वाले निकालेंगे नहीं, कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हुआ है, क्या करे, सीढ़ी से गिर जाए क्या, मतलब कुछ ऐसा कर दे क्या ये मतलब। और फिर जब एलविश ने ये बोल दिया कि यार मैंने तो कुछ नहीं किया, ये तो मनीषा ने ही किया है, तो और मुझे मैसेज आने लगे कि दीदी ये तो गलत बात है, एलविश भैया ने तो।
क्यों इन्फ्लुएंसर जो होते हैं, जो पॉपुलर बनना चाहते हैं सोशल मीडिया पर, ज़्यादा दिखाते हैं? मुझे लगता है जब आप ज़्यादा दिखाते हो तो मेंटल प्रेशर आप खुद पे डालते हो। इस पर क्या कहना है?
हम्म।
कमेंट्स में कहीं ना कहीं हम लोग ने पढ़ा हुआ है और ऑडियंस की आवाज़ बनने की कोशिश करते हैं हम लोग बस। तो वहाँ पे था कि दीपिका घर का खाना लाती थी ताकि जजेस भी थोड़े खुश हो जाते हैं और हेल्प करता है जो जो कंटेस्टेंट है इन दिस केस शोएब।
हम्म। हम्म।
इस पर क्या कहना है? मुनव्वर हाल ही में आ, वो एक रेस्टोरेंट गए थे, वो भी एक तकलीफ में गुजर रहे थे, आपको मालूम है उसके बारे में?
नहीं नहीं।
बेसिकली वो कहीं गए थे, फिर पूछताछ हुई उनके साथ भी पुलिस वालों ने।
ओके।
फिर एलविश ने ट्वीट किया कि जो भी बिग बॉस जीतता है क्या उसका बुरा वक्त हो जाता है शुरू। क्या कहना है इसमें?
Hey guys, this is your favourite Manisha Rani और आज सिद्धार्थ भैया के साथ हम दिल खोल के बात किए हैं और इस Interview में मुझे बहुत मज़ा आया। होपफुली आप लोग को भी बहुत मज़ा आया होगा। तो जल्दी से जाइए इनके चैनल को Subscribe कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।
देखो, बहुत से लोग कॉन्वर्जेशन स्टार्ट करेंगे, अरे jhalak dikhlaja विनर ये सब, वो मैं नहीं बोलूंगा।
हम्म, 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 हम्म। आप
पूछो क्यों? पूछना, क्योंकि मेरे लिए तू विनर इसलिए है कि तूने, सॉरी तू कह रहा हूं, नहीं तो बाद में लोग बोलेंगे Manisha Rani को आप बोल पर या
क्यों? नहीं नहीं, सुनिए भैया, आप मेरे बड़े भैया जैसे हैं, तो आप बिल्कुल जो अपने बच्चे को, बहन को प्यार से तू बोलते हैं, बिल्कुल
हाँ तो मेरे लिए तू छोटी सी बेबी है यार, तो कि बाद में क्या मैसेजेस आ जाते हैं कि आप कह के बात करो, फिर मैं नहीं हो पाता यार।
ऐसे आते हैं।
अरे बहुत आता है मुझे, आप कह के बात करो, ये करो तो
नहीं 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 नहीं, लोगों को इतना समझना पड़ेगा कि जिसके साथ फैमिली रिलेशन है तो इतना चलता है।
हाँ, और तू मेरे लिए मेरी बेबी है, छोटी है, हाँ एब्सोल्युटली, कभी कभी बेटी भी लगता है मुझे, पर ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल, छोटी बहन जैसी हम आपके लिए। हाँ।
हाँ, मुझे लगता है कि मुझे कहना चाहिए द विनर ऑफ लाइफ, क्योंकि एक लड़की जाती है अपने गांव, अपने स्टेट में लैंड खरीदती है। जब मनीषा आई थी मुंबई, उसका वो एक मकसद था पहला कि यार चाहे जो भी हो जाए जमीन खुद की खरीदूंगी अपने ही स्टेट में, अपने ही जगह में।
हाँ, कह सकते हैं। एक्चुअली घर तो आपको पता है सबको बनाना होता है, लेना होता है, लेकिन मेरा मेरा ड्रीम था कि पहला एक जो अपने कमाई का लेना है वो मुझे बिहार में ही लेना है, क्योंकि वही मेरा जन्मभूमि है और पूरे परि, परिवार वहाँ रहते हैं। और पापा को भी एक होता है ना कि हाँ अपने घर, अपने शहर में, जबकि मुझे पता है अल्टीमेटली मुझे रहना मुंबई में ही है, बिहार में तो रहना नहीं है, बट फिर भी एक होता है कि बिहार में ज़मीन खरीदे हैं, भले उसको इन फ्यूचर जैसे भी यूटिलाइज़ करे, चाहे वहाँ पे कुछ बना दे या फिर कुछ कुछ भी करे, लेकिन एक ज़मीन पहले बिहार में होना चाहिए, तो जो ले लिए हैं।
तो जो अपने ज़मीन पर चली थी तुम,
<laughs>
कैसा लग रहा था?
आ, बहुत बहुत अच्छा। मेरे से तो शायद बहुत ज़्यादा खुशी मेरे पापा को हुआ, घर वाले को हुआ, क्योंकि कहीं ना कहीं अरे अपने दम पे अपने पैसों से घर लिए हैं, ज़मीन लिए हैं, और पापा वो पूरा होता ना चौड़ में, अरे सबको बताना अरे हमारी बेटी ले ले, <laughs> हमारी बेटी, तो वो वाला फीलिंग था। हम तो बहुत खुश हैं। आई थिंक मेरी खुशी मेरे घर वालों को देख के हमको ज़्यादा खुश होता है कि जब वो खुश होते हैं मेरी खुशी को देख के। तो
कितनी एकड़ की ज़मीन है ये?
ये एकड़ का तो पता नहीं, हम लोग कट्ठा बोलते हैं, ये ढाई कट्ठा है।
अच्छा, कट्ठा बोलते हैं क्या? मुझे कट्ठा नहीं मालूम यार।
हाँ, मुझे भी एकड़ नहीं मालूम।
<laughs> ठीक है, समझ लिया कि अच्छा खासा है।
हाँ, वही वही।
और jhalak dikhlaja के इतिहास में, correct me if I am wrong, कि पहली बार एक वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट जीती है, सही है?
हाँ, I think not only in Jhalak Dikhhla Jaa, जहाँ तक मुझे पता चला कि अभी तक इंडिया में जो भी डांसिंग रियलिटी शो होता है उसमें कोई वाइल्ड कार्ड कभी नहीं जीता था, चाहे वो डांस इंडिया डांस हो या कोई भी डांसिंग शो हो, उस, उस, उसमें कोई वाइल्ड कार्ड आज तक नहीं जीता था। ये सिर्फ झलक की बात नहीं है।
तो मेरी मनीषा जो इतनी दुबली पतली हो गई है, हालांकि बहुत अच्छी दिख रही हो, वो झलक की वजह से हुआ है।
बिल्कुल झलक की वजह से हुआ है। मतलब झलक के लास्ट हफ्ते तक तो मेरे घर वाले कह रहे थे अरे तुम नज़र आओगी कि नहीं आओगी ये बता दो, क्योंकि झलक में 12-15 घंटा आपको रिहर्सल करवाने पड़ते हैं, फिर टेक्निकल शूट, ये शूट, ट्रायल, मतलब वो मुझे लगता है इतना मेहनत वाला शो है, जो भी करता है वो तो उसको ही समझ में आता होगा कि उसमें कितना मेहनत है, बहुत ज़्यादा, उसके वजह से इतनी पतली हो गई। <laughs>
जब भी हम किसी से बात करते हैं, हम लोगों के कमेंट्स पढ़ते हैं, रिसर्च करते हैं, तो हम लोग ने ये कमेंट्स देखा कि शोएब जो है, जो इतने आगे गए थे झलक हमने, वो अपने डिजिटल फॉलोइंग की वजह से इतने आगे गए, ना कि उनके टैलेंट की वजह से।
हम्म, बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल।
ये आप मानती हैं?
नहीं नहीं, मुझे लगता है कि इस शो में टैलेंट भी बहुत ज़्यादा मायने करता है, क्योंकि कोई बहुत ख़राब डांस कर रहा है और उसका फ़ैन फॉलोइंग उसको जिता दे तो मुझे नहीं लगता है कि नहीं अगर कोई सिर्फ ख़राब डांस करके आगे तक चल जाएगा। सोहेब बहुत अच्छा डांस करते थे, जहाँ तक हम भी उनको देखें, वो अपने वर्जन में जो भी करते थे वो बहुत अच्छे डांसर रहे हैं और उनकी YouTube फ़ैन फॉलोइंग भी बहुत अच्छी थी। तो आई थिंक मुझे लगता है उनको फैंस का प्यार भी बहुत ज़्यादा था और वो डांस भी बहुत अच्छा करते थे, तो फिर इसलिए कहीं ना कहीं दोनों चीज़ था। वो सिर्फ फ़ैन फॉलोइंग तो हम कह ही नहीं सकते, वो उ, उ, उनको कितनी बार परफेक्ट थर्टी भी मिला है, तो आई थिंक ये बहुत अच्छे डांसर थे वो, मतलब है ऐसा नहीं थे, उस शो में उन्होंने बहुत अच्छा डांस किया और फ़ैन फॉलोइंग भी उनकी अच्छी थी। तो
आप दोनों एक दूसरे की कांटे की टक्कर थे, माने वो आपको बहुत सॉलिड कंपटीशन दे रहे थे।
हम्म। हाँ बिल्कुल।
आ, इसमें दोस्ती अच्छी हुई कि या डीप डाउन था कि हाँ मैं इससे compete कर रही हूँ और ये मेरे साथ compete कर रहे हैं, क्या था?
देखिए झलक में बताते हैं कि झलक ऐसा शो है जहाँ पे आप हफ्ते भर अलग-अलग रिहर्सल हॉल में प्रैक्टिस करते हो, तो वहाँ पे ज़्यादा घुलने मिलने का टाइम नहीं मिलता है। मतलब हफ्ते में छः दिन आप अलग-अलग हॉल में प्रैक्टिस कर रहे हो, फिर एक दिन जिस दिन शूट है उस दिन बारह घंटे आप वहाँ पे बैठे रहो, मतलब वो ब्रेक में दस मिनट में लोग कितना ही बात करते हैं। तो इतना ज़्यादा फ्रेंडशिप, मतलब मेरा ये मानना है कि हम झलक में हम जब तक रहें मेरा बॉन्डिंग सबके साथ बहुत अच्छा था, चाहे सोहेब हो या जो भी, शायद मे बी सोहेब से उतना ज़्यादा बात नहीं हो पाया, लेकिन और भी जो लोग थे सबसे बहुत अच्छा बॉन्डिंग था मेरा। और कंपटीशन ये कह सकते हैं कि हाँ मुझे पता था कि मेरे और सोहेब में ही कोई जीतेगा, हम दोनों में ही टक्कर का चल रहा था। उनका भी YouTube फ़ैन फॉलोइंग बहुत तगड़ा था, मेरा भी बहुत तगड़ा था, और वो डांस भी बहुत अच्छा करते थे, मैं भी करती थी। लेकिन एक दिल से थोड़ा होता है ना कि फ़ैन के मामले में वो लगता था यार जो मेरे फैंस हैं ना वो बहुत कट्टर फैंस है, अगर if it's come about fans तो वो लगता था कि अभी तो फैंस पे भरोसा है, मतलब डांस तो हम अच्छा कर ही रहे हैं। और अगर ऑडियंस पे जाए तो ये मेरे को था कि नहीं ऑडियंस में हमको कोई हरा नहीं सकता फ़ैन फॉलोइंग में, मतलब।
क्या बात, यानी कि शोएब की फ़ैन फॉलोइंग सॉलिड है, बट Manisha Rani को यकीन था कि उनकी फ़ैन फॉलोइंग ज़्यादा सॉलिड है, ज़्यादा लॉयल है और जान दे देगी मनीषा के लिए।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, मतलब हम किसी और के फैंस को नहीं, नो डाउट उनको भी YouTube पे बहुत उनके लाइक व्यूज़ आते हैं और बहुत लोग उसको पसंद करते हैं, उनको पसंद करते हैं, बट जो प्यार हम अपने फैंस का देखें मेरे लिए तो उस पर हम आंख बंद करके मेरा इतना भरोसा है कि हम कह सकते हैं कि हाँ वो जो शिद्दत से मेरे लिए जो वोटिंग की है, मतलब मुझे पता है कि झलक में एक नंबर से 500 वोटिंग करने का था, और मेरे एक एक फैंस ऐसे जो मुझे मैसेज ऐसे आ रहे थे कि दीदी हम ना अलग अलग आईडी बना के एक एक फैंस ने एक एक लाख वोट किया है, तो हमको लगता था खाना वाना छोड़ के वो मुझे सजेस्ट कर रहे दीदी ये कीजिए वो कीजिए, मतलब क्या मेरे फैमिली क्या मेरे फ्रेंड्स, नो डाउट वो लोग तो करते ही, लेकिन जो मेरे फैंस है मतलब hats hats off to them कि मतलब मुझे लगता है कि सच में हम बहुत लकी है कि मुझे इतने इतना प्यार करने वाले लोग मिले हैं, विनर बना के छोड़े।
ठीक है,
<laughs>
कभी लगता है कि लाइफ में नहीं हारोगी क्योंकि इतने सारे लोग हैं साथ में?
देखिए जब हम बिग बॉस में भी गए थे तो आपको भी पता है, जब हम Interview दिए थे सिद्धार्थ भैया, तो हम तब भी यही बोले थे कि हम लोगों का दिल जीतने में ज़्यादा बिलीव करते हैं। और उस टाइम हम बिग बॉस जब नहीं भी जीते तो हम सच में मेरे को इतना परसेंट भी मेरे को कभी भी दुख नहीं हुआ, क्योंकि हमको लगता था यार हमको इतने लोग प्यार कर रहे हैं, मनीषा मनीषा सबकी हम फेवरेट है, तो वो मेरा असली जीत है। और झलक में भी सच कहें तो हम, झलक मेरे लिए बहुत डिफ़िकल्ट शो था, बहुत इतना मतलब मतलब लोगों को पता है कि हमको माइग्रेन इशू है, हम फिजिकल एक्टिविटी, फिजिकल कुछ भी एक्टिविटी करने से मेरा माइग्रेन बढ़ जाता है, तो इसके बीच हम कितनी बार स्लाइन चढ़ाए होंगे, क्या-क्या किए हैं वो हम जानते हैं। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं मेरा ऊपर वाला देख रहा था कि हम इस शो के लिए कितना मेहनत कर रहे हैं। कई बार ऐसा हुआ था कि जब हम अपने मतलब फ्रेंड्स को या बोल रहे थे यार मेरे से नहीं होगा, गिव अप कर देते हैं यार। फिर आवेश का बीच में ऐसा हुआ था, आप देखने उसको चो-, चोट लग गया था जिसकी वजह से वो शो कंटिन्यू नहीं कर पाया था, मतलब उसने कुछ डांस स्टेप किया और उसके, उसको नी में चोट लग गया तो वो कंटिन्यू नहीं कर, कर पाया था। तो मेरे माइंड में ये सब भी आने लगा था कि यार ऐसे तो झलक वाले निकालेंगे नहीं, कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हुआ है, क्या करे, सीढ़ी से गिर जाए क्या, मतलब कुछ ऐसा कर दे क्या ये, मतलब क्योंकि ये जो वन टेक वाला सीन होता था ना, नॉर्मली क्या होता है ना, जब हम लोग रील्स बनाते हैं या फिर कोई म्यूजिक वीडियो भी शूट करते हैं तो आपको दस टेक लिया जाता है, दो सेकंड की जगह मतलब आप तीस सेकंड डांस कर रहे हैं फिर अलग टेक लिया जाता है। लेकिन झलक इज़ लाइक कि आपको तीन मिनट का परफॉर्मेंस एक बार में करना है, वो भी उसका कोई रीटेक नहीं होता है, कुछ नहीं, एक ही बार आपको करना है, ख़राब कीजिए अच्छे कीजिए, और उसमें ऐसा स्टेमिना चाहिए कि आपको तीन मिनट का इतना तगड़ा डांस करके निकलना है, पूरा स्टेज यूज़ करना, मतलब था मेरे लिए वो चीज़ बहुत डिफिकल्ट। पर कहीं ना कहीं हमको लगता है हम बहुत अपना जी जान लगाए थे इस शो के लिए कि यार हमको हार नहीं मानना, तो कहीं ना कहीं ऊपर वाला मेरे मेहनत देखा और मेरे फैंस का प्यार था तो हम जीत गए। और मुझे लगता है हम आगे भी कोई भी शो करें, मेरा फैन, मेरे फैंस जितना मुझसे प्यार करते हैं, मेरे को लगता है हम कोई भी शो जीते या हारे, ये बस इतना प्यार मुझसे करते रहे, मेरे लिए यही इनफ रहेगा। और बाकी फिर जीतना हारना तो मतलब मुझे लगता है कि वो तो बस ये है, ठीक है कोई जीता कोई हारा, बट एक जो प्यार कमाना होता है ना, मेरे को लगता है वो सब नहीं कर पाते हैं। जैसे जो मेरे फैंस मेरे लिए एक्चुअली जो दिल से कनेक्टेड है, मुझे लगता है अगर हम एक स्टोरी कोई सैड वाला लगा दिए तो सब, सब सैड हो जाते हैं, हम खुशी वाला तो सब खुश हो जाते हैं। तो मेरे को लगता है कि मेरा उनका ना फैंस का वो फैमिली वाला रिलेशन बन गया फैंस के साथ।
झलक में कौन वो कंटेस्टेंट्स हैं जिसको आप दिल से कह सकती हैं कि ये मेरे दोस्त हैं?
<laughs> दिल से ऋत्विक के साथ बहुत अच्छी फ्रेंडशिप हुई है। मतलब सच कहें अभी ऐसा दोस्ती वाला ऐसा होता है ना कि सबसे बॉन्डिंग है, लेकिन अलग होने के बाद सब अपनी दुनिया में बिजी हो जाते हैं। जो एक्चुअली मुझे भी ऐसा है कि ग्लेन जो थे, टेरेंस, टेरेंस का जो भतीजा था, उससे बहुत अच्छी बातचीत है। आवेश दरबार के साथ बहुत अच्छे से बातचीत होता है। उन्होंने भी बहुत बार वीडियो के लिए बोला मनीषा चलो साथ में बनाते हैं, मुझे भी बनाना है। फिर अद्रिजा से भी बात होती है। तो ये, ये लोग कुछ कुछ लोग हैं, श्री राम भी है, मतलब एक होता है ना कांटेक्ट में सब है, बट वही हो जाता है कि सब कभी वो फ़ोन करेंगे तो हम बिहार में, कभी हम फ़ोन करेंगे तो, तो इतना मिलजुल नहीं पाते। बट दोस्ती जैसे आवेश दरबार, ग्लेन, ये लोग से है।
shiv thakare का नाम ही नहीं लिया हमने।
सॉरी सॉरी सॉरी, अरे बात शिव के फैंस में मेरे को तो माइंड से निकल गया था कि शिव।
मेरा शिव है यार वो।
हाँ नहीं नहीं, हाँ शिव के बारे में सच में ये बोलना चाहेंगे हम कि शिव से शायद मतलब इतना ज़्यादा मेरा बातचीत नहीं हो पाता, लाइक मतलब नंबर है सब कुछ है, लेकिन इतना हम कह सकते हैं कि वो ऐसा बंदा है कि भले वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त हो ना हो, लेकिन हम ये कह सकते हैं दावे के साथ कि वो बहुत अच्छा इंसान है, क्योंकि हम उससे जब भी मिले हैं एक वाइब होता है ना, इतने प्यार से मिलता है, वो इतना पॉजिटिव है और हमको तो सिर्फ बहुत अच्छा लगता है।
हाँ
मतलब वो कभी इवेंट में मिल जाएगा ना, अगर वो लगेगा, अगर बात नहीं भी हो रहा है, अरे मनीषा कैसी हो यार ये वो, और वो हमेशा दूसरों को बहुत अप्रिशिएट करता है, ये चीज़ देखे हैं। वो कभी भी, जैसे हम झलक में भी देखे थे तो उसको भी कभी-कभी ऐसा सवाल आता था कि अरे Manisha Rani आ गई अब तो आपका ये वो, लेकिन हर चीज़ को हम देखते थे वो इतना पॉजिटिवली आंसर देता था हर चीज़ का कि अरे नहीं नहीं, तो मुझे वो बंदा बहुत सही लगता है जो निगेटिव माहौल को भी पॉजिटिव कर दे, तो मतलब शिव है अच्छा बहुत।
आ, बहुत से लोग कहते हैं कि देखो बिग बॉस हो जाता है, उस वक्त लोग फैमिली हो जाते हैं, उसके दो तीन हफ्ते बाद भी एक साथ रहते हैं, फैमिली है तो फिर अपने अपने रास्ते। झलक में भी लोग यही कहते हैं। क्या तुम्हें लगता है कि हमारी इंडस्ट्री में जब तक काम है लोग एक दूसरे आ ये वो करते हैं और उसके बाद समय के कारण की वजह से या किसी कारण की वजह से बस चले आते हैं, तो फैमिली जैसे दोस्त नहीं मिलते हमें यहाँ पे?
हाँ, मुझे लगता है कि जब भी जैसा ऐसा कोई शो करते हैं, आप बोले बिग बॉस या झलक, हम लोग दोस्त बना लेते हैं, कांटेक्ट बना लेते हैं, बट मुझे लगता है कि अब जो आते हैं वो ऑलरेडी सेलेब्स हैं, ऑलरेडी लाइफ में बहुत काम है, बहुत भी, बहुत बिजी रहते हैं, तो मुझे लगता है कि इतना सच में वो कनेक्ट नहीं कर पाते क्योंकि सब भी अपनी लाइफ में बहुत बिजी रहते हैं। पर मेरे को लगता है जो रियल फ्रेंड होता है ना, वो हम लोग की कहीं ना कहीं वो नॉर्मल लाइफ से ही हमारा वो कोई खास वैसा दोस्त बनता है कि हाँ, जिसको हम तीन बजे रात को फ़ोन कर रहे हैं तो वो तीन बजे रात को भी अवेलेबल है। तो मेरे को लगता है कि ठीक है, बट मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं इसमें किसी की गलती नहीं होती, क्योंकि अगर कोई सामने से मुझे भी बोल रहा है कभी कि मनीषा चलो आज मिलते हैं, तो शायद हम भी उस टाइम कोई इवेंट कर रहे होंगे या फिर हम कुछ कहीं बाहर शूट पे होंगे, तो कहीं ना कहीं ये हम सबका ही फॉल्ट है, होता है कि हम लोग के पास टाइम नहीं है, या फिर हम लोग एक इंडस्ट्री से हैं जहाँ पे सभी पागल है, अरे करियर बनाना है, काम पे फोकस करना है, तो कहीं ना कहीं वो जो, बट मुझे लगता है जो अच्छे फ्रेंड्स हैं वो सौ दिन में भी मिलते हैं तो वो एक कनेक्शन रहता ही है।
तो अभी मैं पूछता हूँ, शोएब को तीन बजे रात को फोन करके बोल सकती हो कि यार मैं कठिनाई हूं, मैं खड़े हो जाओगे?
नहीं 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 नहीं, ऐसा फ्रेंडशिप नहीं है हमारा।
दीपिका सुना कि घर का खाना लाती थी सेट्स पर, चखाया आपने कि नहीं?
हाँ, हाँ, नहीं नहीं, मैंने नहीं चखा। वो एक्चुअली आई थिंक मुझे जहाँ तक पता है कि एक बार वो जजेस के लिए लाई थी खाना, तो
अरे बाकी कंटेस्टेंट्स के लिए नहीं?
<laughs> नहीं, ऑफ कोर्स वो जजेस के लिए था, क्योंकि वो लोग शायद उन लोग को मतलब ऐसा होता है ना कि बीच में फराह मैम भी उन लोगों को कुछ देती थी, मतलब कंटेस्टेंट को कभी-कभी, इसलिए।
तो इसी बात पर वापस कमेंट्स में कहीं ना कहीं हम लोग ने पढ़ा हुआ है और ऑडियंस की आवाज़ बनने की कोशिश करते हैं हम लोग बस, तो वहाँ पे था कि दीपिका घर का खाना लाती थी ताकि जजेस भी थोड़े खुश हो जाते हैं और हेल्प करता है जो जो कंटेस्टेंट है इन दिस केस शोएब, इस पर क्या कहना है?
हम्म। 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 नहीं, मुझे जहाँ तक लगता है कि जो झलक के जो जजेस थे उनका फीडबैक बहुत ही, बहुत ही सही था और बहुत लॉयल थे, क्योंकि मुझे लगता है चैनल भी हो और जजेस भी हो, मतलब कोई कुछ नहीं कर सकता जब तक, मतलब आई थिंक हर शो में द रियल बॉस इज़ जनता। मतलब, अ, मुझे लगता है जजेस तो अपना फीडबैक देते ही थे कि कौन कैसा कर रहा है, और हो जाता है किसी का भी, जैसे मैं ही थी उस शो में तो सब लोग का तारीफ होता था, लेकिन मुझे लगता था जजेस मुझे बहुत अच्छे से ट्रीट करते थे। अरे मनीषा, एक होता ना कोई किसी का फेवरेट बन जाना, तो कहीं ना कहीं फराह मैम को भी शायद सोहेब ज़्यादा पसंद थे, मुझे जो जो लगता है कि हो जाता है, शिव को भी फराह मैम बहुत पसंद करती थी, तो कहीं ना कहीं एक फेवरेट कंटेस्टेंट हो जाता है जजेस का कोई कुछ। और मुझे लगता है कंटेस्टेंट हम लोग का भी काम होता है कहीं ना कहीं जजेस को इम्प्रेस करना, अरे ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये सबका काम है, हम और सोहेब हम लोग सभी चाहेंगे कि अपनी तरफ से कुछ भी करें कि जजेस हमसे खुश रहे, क्योंकि कितने भी तो वो जज हैं, और इसमें कोई गलत बात नहीं मुझे लगता है कि अगर हम लोग कुछ उनको खिला रहे हैं या फिर कुछ थोड़ा मस्का वस्का मार रहे हैं, बट अल्टीमेटली अगर आप अच्छा काम कर रहे हो और ऑडियंस आपको पसंद कर रही है तो फिर।
आप खाना ले गई थी जजेस के लिए?
नहीं नहीं, हम खाना नहीं लेंगे, हम बहुत सारा प्यार दिए उनको <laughs> खाना नहीं, झूठ नहीं बोलेंगे, बट क्योंकि झलक के टाइम सच कहें तो हम खुद ही कब उठ रहे हैं कब सो रहे हैं वो ऐसा टाइम ही नहीं मिल पाया था, इसलिए वो हम दिल से जैसे उन, उन लोग से मेरा कांटेक्ट है सबसे।
पर कभी कभार लोगों को लगता है कि अगर काम अच्छी तरीके से बोले
हाँ।
तो जजेस को खाना खिलाने की जरूरत नहीं पड़ती, शायद आपका टैलेंट ही बोल देता है।
हाँ, ये ये चीज़ है, बट वही बोल रहे हैं ना कि अभी देखिए दीपिका दी लाइक उनकी वाइफ है तो वो घर में है तो वो स्पेशल उनके लिए सब कुछ कर लिया, हम हैं कि हम खुद ही सब कुछ कर रहे हैं, तो इतना शायद मतलब मेरे बीच में मन में आ भी रहा था कि अगर शायद यही फ्री टाइम में कभी मुझे मौका मिले मलाइका, मलाइका मैम और अरशद सर फराह मैम के लिए कुछ करने का, तो मेरे को बहुत अच्छा लगेगा यार कि हम कुछ उनको खिला रहे हैं, बट उस टाइम झलक में इतना सब कुछ चल रहा था कि फिर नहीं हो पाता ना, इसलिए।
जी। तो फराह की फेवरेट्स थी शिव और शोएब। कौन सा जज तुम्हें लग रहा था कि यार मैं इनकी फेवरेट हूं, वो कौन है?
मलाइका मैम। हम्म।
मुझे भी मलाइका बहुत पसंद है।
हाँ, मुझे भी, मैं बताती हूँ, जब शो में आने से पहले हम जब उनको पर्सनली नहीं जानते थे तो मेरे को लगता था यार कि मतलब वो बहुत ही हाई फाई एक होता ना चल रही है, तो क्योंकि मीडिया में भी वो ज़्यादा कुछ बात नहीं करती, बस आती है एकदम निकल जाती है, तो मेरे को लगता था। बट जब उनको हम पर्सनली जाने, एक होता ना जितने जितने देर भी, क्योंकि हम लोग बहुत बारह घंटा सेट पे रहते थे, कभी ऑफ कैमरा भी वो बात करती थी, तो वो ऑफ कैमरा भी इतनी स्वीट और इतने अच्छे से बात करती थी कि मुझे लगा था कि उसके अंदर भी वो दो आत्मा है कि एक तो मॉडर्न है जो एकदम ऐसे दिखाती है अपने आप को, लेकिन एक बहुत ही देसी मस्त प्योर लड़की है जो सबसे अच्छे से रहती है। तो मलाइका मैम तो मेरा बहुत भर भर के तारीफ़ करती थी, मैंने देखा है। अरशद सर भी मुझे बहुत पसंद करते थे, फराह मैम भी, मतलब मुझे लगता है कि सभी मुझे पसंद करते थे, बट एक जज कह सकते हो तो हाँ मलाइका मैम ज़्यादा पसंद करती थी मुझे।
हेलो मेरे दोस्तों, मेरा अंगार merchandise लॉन्च हो चुका है। अंगार यानी कि fire power from within.
T-shirts, hoodies, sweatshirts, jumpsuits, bags, mugs सब अवेलेबल है एट अंगार डॉट स्टोर। लिंक है हमारे डिस्क्रिप्शन में भी। So check out the merchandise, purchase it. Price बहुत रीजनेबल है and the clothes are very easy and comfortable to wear. अंगार मचाओ। मुझे तो लगता है कि सब पसंद करते हैं मनीषा को, बट हाल ही में वो फॉलो अनफॉलो अनफॉलो फॉलो का किस्सा चल रहा था और फिर मैंने आपके YouTube पे आपका रिस्पॉन्स देखा।
हम्म।
ऑनेस्टली मैं इसको बहुत क्लोजली नहीं फॉलो कर रहा था, बट ठीक है, आ, क्योंकि आपका YouTube चैनल है, मैंने देखा। आ, आपने ऑब्वियसली बता दिया कारण क्या था कि कवर शॉट में एल्विश ने एक Celebrity के साथ फोटो डाला था। कौन से Celebrity थे वो?
हाँ, अक्षय कुमार सर।
जी, और वो आपका होना चाहिए था, राइट, क्योंकि आप दोनों के बीच में कोलैबोरेशन था।
हम्म।
अब ये एल्विश ने कहा है, बच्चों जैसी हरकतें बंद करो, कोई किसी सीरियस इश्यूज में फंसा है और उन्हें सोशल मीडिया के कवर फोटो की पड़ी है। मेरी तरफ से दोस्ती हमेशा रहेगी और रही बात Elvisha की, वो तो मेरी तरफ से कभी था भी नहीं। ये आपने सुना उन्होंने कहा?
हाँ, उस उन्होंने भी, जैसे मैंने ब्लॉग बनाया तो उसने भी फिर एक आंसर में कि मनीषा रिप्लाई टू मनीषा जी, तो उन्होंने भी एक ब्लॉग बनाया था।
जब आपने उनका व्लॉग सुना तो आप जेन्युइनली दिल से, बड़ा भाई मानती हो तो सच्चे दिल से बोलो, हर्ट हुई थी या ठीक है बोल दिया बोल दिया, मैं कट ऑफ हूं, दिमाग और दिल में क्या चल रहा था?
हाँ। नहीं, मैं हर्ट बिल्कुल भी नहीं हुई, क्योंकि मुझे ऐसा उस मतलब मुझे पता था कि अगर हम कुछ बोले तो बदले में कहीं ना कहीं वो अपने, अपने फेवर में बोलेगा ही। एक होता है ना कि हाँ अपने साइड का बात, और हम कुछ बहुत अच्छा रिप्लाई का उम्मीद भी ऐसा कुछ नहीं था कि हाँ, क्योंकि डेफिनेटली जब हम उसके लिए कुछ बोल रहे हैं, बट, अ, वो लोग बार-बार यही कह रहे थे कि कंट्रोवर्सी, या जो मे बी एल्विश के फैंस हैं ये कह रहे थे कि इसको व्यूज़ लाइक के लिए करना था कंट्रोवर्सी, ऐसा।
तुमको?
हाँ, मतलब उन लोगों का कहना था कि मनीषा ने ये जानबूझ के कंट्रोवर्सी किया व्यूज़ लाइक के लिए, क्योंकि उसके YouTube चैनल पे इतने ज़्यादा व्यूज़ लाइक नहीं आते हैं। ये उन लोग का मेन एक। और इस व्लॉग में मैंने एक ना नॉर्मल जैसे मेकअप वीडियो नहीं होता है बनाना कि हम सुबह उठे हैं मेकअप कर रही है वो, तो ये लोग ने सबको, ये लोग को लग रहा है कि ये स्पॉन्सरशिप वीडियो है जिसमें मुझे स्पॉन्सर दिया गया है, तो उस पर भी ये लोग बहुत सब मतलब कुछ लोग मजाक बना रहे थे कि अरे इसको पैसे दिए गए थे इस काम के लिए, तो इसको अच्छे व्यूज़ लाने थे, इसलिए ये टॉपिक उठाया गया।
तो मेरा इस टॉपिक पे बस मेरा यही कहना है कि हम आज तक कभी भी कंट्रोवर्सी करके ना ही व्यूज़ लाइक उठाएँ और ना ही मुझे कंट्रोवर्सी करके कभी नाम बनाना है। अगर हम पहले भी जो थोड़े बहुत हम टिकटॉक बनाते थे या Instagram पे हम फेमस थे या फिर हम बिग बॉस गए या हम झलक किए हैं, तो मेरा मानना है कि हम आज तक अपने काम की वजह से दिखे हैं, चाहे वो बिग बॉस हो या झलक हो। और हम हमेशा उस चीज़ में ही बिलीव करते हैं कि हम इतना मेहनत करें जो भी चीज़ करके, और हम अपने मेहनत के वजह से मतलब दिखे और लोगों लोग हमको वैसे पसंद करें। कंट्रोवर्सी करके लाइक और व्यूज़ उठाना ना ही हम कभी किए हैं और ना ही करना चाहते हैं। और जिस लोगों को लग रहा है कि हम कंट्रोवर्सी करके किए हैं, वैसे तो मुझे लगता है जो जेन्युइन ऑडियंस है, मैंने भी कुछ कमेंट पढ़ा तो कहीं ना कहीं मुझे उससे समझ में आ गया कि हाँ लोग बहुत ही स्मार्ट है, बहुत ही उनको पता है कि क्या है रियल, इसलिए हम इस चीज़ पे ज़्यादा नहीं बोलते क्योंकि I know audience सब सब समझती है। हम मेरा मानना है कि अगर कंट्रोवर्सी करके चलो हम एक बार दिख भी जाएंगे, लेकिन वो लॉन्ग टाइम के लिए नहीं होता। अगर आपको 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 ऐसा इच्छा है कि आपके फैंस आपको हमेशा प्यार करें या फिर आप लाइफ में आगे जाएं तो आप मेहनत करके ही जा सकते हैं, अच्छा काम करके ही। उसके लिए आप कंट्रोवर्सी करके एक बार दो बार में भी आप आगे बढ़ोगे, फेमस होंगे, नाम होगा, बट उसके बाद आप गायब हो जाओगे। तो हम कभी भी इस चीज़, मतलब मेरा ऐसा था कि किसी ने कुछ Interview में बोला था तो हम हमेशा कभी भी आप देखोगे तो हम नहीं बोलते ये सब टॉपिक पे, कभी अभिषेक का हो गया, एल्विश, हम पॉजिटिवली भी दे देते रिप्लाई, लेकिन निगेटिव चीज़ों पे हम ध्यान ही नहीं देते। लेकिन एक पॉइंट पे जब आता है ना कि जब फैंस आपको बहुत बोलने लगते, क्योंकि जब हम उसको अनफॉलो किए थे तो सब लोग मुझे ही कह रहे थे, बहुत सारे नेगेटिव कमेंट्स आ रहे थे, दीदी आपने क्यों कर दिया, क्यों कर दिया, ये वो, बहुत सारे टैग्स। और फिर जब एल्विश ने ये बोल दिया कि अरे मैंने तो कुछ नहीं किया, ये तो मनीषा ने ही किया, तो और मुझे मैसेज आने लगे कि दीदी ये तो गलत बात है, एल्विश भैया ने तो, तो मुझे एक पॉइंट पे लगा यार कि चलो जब इतना बोला जा रहा है मुझे तो एटलीस्ट हम अपने तरफ का बात बोल दें, क्योंकि एटलीस्ट कितना भी है वो हमारे फैंस है, उसको हक है दोनों तरफ का बात जानने का। एल्विश ने तो ये बोल दिया कि अरे मनीषा ने किया है, अब लोग सब उसको समझ रहे हैं, मुझे नहीं समझ रहे हैं। तो बस हम अपना पॉइंट वो भी हम एक भी, मुझे लगता है कि शायद मेरे ऑडियंस या मेरे फैंस हमको इसीलिए ही पसंद करते हैं कि उसको पता है कि Manisha Rani कभी झूठ नहीं बोलती है, और ना ही हम कभी भी सिंपैथी कार्ड खेलते हैं और ना ही हम कंट्रोवर्सी करते हैं। हम उस उसमें जो भी बोलें एक एक वर्ड सही बोलें और बहुत मतलब अच्छे तरीके से चीज़ों को हम समझाए थे, ताकि मेरे फैंस को भी, क्योंकि बहुत बार होता है सोशल मीडिया में लोग झूठ का उसको हैशटैग बना देते हैं, उसको बहुत जिगरी दोस्त समझ लेते हैं जो है ही नहीं। फिर हम बोले यार ठीक है इसको क्लियर कर दिया जाए। फिर हम बोले भी कि हमको आज भी एल्विश से कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जो नहीं है सो नहीं है। मतलब लोग को लगता है कि मनीषा ने बहुत गलत कर दिया उसको अनफॉलो करके, तो बस यही चीज़ था।
आ, मुझे यकीन है कि आप हर्ट हुई होंगी, तभी आपने आके एक वीडियो में पूरा एक्सप्लेन किया होगा।
नहीं सच क्या हम उस पर्सन को लेके बिल्कुल बिल्कुल भी हर्ट नहीं थे, हम अपने फैंस को लेके हर्ट थे। जैस, जैसे Elvisha फैंस है, मैं बताती हूँ, मेरे हैशटैग आपको पता है मेरे फैंस लोग कैसे हैं, और हम फैंस का बहुत, जैसे एल्विश ने कहा कि उसने कभी Elvisha माना ही नहीं था, ठीक है, उसने बोला ना, ये बात उसने चलिए सही बोला कि उसने कभी Elvisha नहीं मा, माना, लेकिन उस नाम पे कहीं ना कहीं उसने अपने व्लॉग में कितने सारे वीडियोस बनाए होंगे, Elvisha मीटअप, Elvisha ये, Elvisha वो, बनाया ना आखिर उसने। तो अगर वो Elvisha मानता ही नहीं है तो उसने ये वर्ड उसको यूज़ करना ही नहीं चाहिए था कभी भी। अगर उसने ऐसे बोला कि हम Elvisha को कभी मान, अगर वैसा देखा जाए तो हम भी कभी Elvisha को उस सेंस में नहीं मानते कि अरे कोई हमको और एल्विश को कपल्स मान रहा है। हम Elvisha उस चीज़ में रिस्पेक्ट करके मानते हैं कि Elvisha दो लोगों से बनता है, एल्विश और मनीषा। तो मेरे फैंस जो हमको पसंद करते हैं हम उनको रिस्पेक्ट करते हैं कि आखिर तो वो मेरे फैंस है, भले वो Elvisha फैंस हो या मनीषा फैंस हो, लेकिन फैंस तो मेरे भी है ना। तो हम वो चीज़ को सोच के रिस्पेक्ट करते कि यार मेरे फैंस हैं। हम ये सोच के ही नहीं कि अरे हम दोनों को कपल्स में लोग ऐड कर रहे हैं, हम तो उससे बहुत प्यार करते हैं, हम तो कभी ऐसा बोले नहीं, ना ही हम वैसा कुछ सीन है मेरा, बट वो मेरे फैंस हैं तो इसीलिए हम उसको रिस्पेक्ट करते हैं। तो हाँ, आप क्या पूछ रहे थे?
<laughs> मैंने कहा कि आप हर्ट हुई थी तभी तो video.
नहीं नहीं, हम हर्ट हुए थे क्योंकि हाँ मेरे फैंस लोग ना मुझे बहुत गिफ्ट भेजते हैं, जैसे मैं आपको पहले भी बताए थे। तो मेरे घर में ना ये फॉलो अनफॉलो के बाद इतने इतने लेटर्स आ रहे थे Elvisha फैंस के भी, मतलब मुझे सिंगल तो आते ही हैं, इतना लेटर्स, दीदी हमारा दिल टूट गया, दीदी हमने बिग बॉस में आपको एल्विश भैया को देखा था, आप लोग बहुत, अब जो हम लोग को देखे हैं बिग बॉस में जो पसंद करते हैं, तो वो लोग बहुत डिसअपॉइंटेड थे कि मनीषा दी आप ही ये चीज़ ख़त्म किए हैं, आप क्यों उसको, मतलब मुझे लगा कि उनको उनको इतना ज़्यादा दुख हो रहा है तो चलो उनको बता देते हैं, अगर बता देंगे तो मे बी वो ये सब चीज़ को समझेंगे कि ठीक है यार नहीं हो सकता ये लोग का, ये लोग सच्चाई समझे और मूव ऑन करे। तो मेरे फैंस के लिए मेरे को बुरा लग रहा था, उसके लिए नहीं।
abhishek malhan जो आपके मित्र हैं, उनका क्या कहना है इस सारी चीजों पर?
abhishek malhan मस्त अपना लाइफ जी रहा है, खुश है, बिंदास है, उसको ये सबसे कोई मतलब नहीं, कोई कंट्रोवर्सी नहीं, अभी वो सही है। इस टॉपिक पर उसने कुछ नहीं बोला क्योंकि मुझे लगता है ये टॉपिक इतना बड़ा भी नहीं है, ठीक है दो लोग हैं, दोस्त हैं, अब उसमें इतना ज़्यादा किसी का कुछ लगा तो ठीक है follow and follow, I think it's not a very big topic कि लोग कोई आए और इस पर सब सबको पता है कि ठीक है लोग आ रहे हैं, ठीक है किसी का किसी के साथ नहीं जमा तो कर दिए, ठीक है इट्स अ लाइफ, सब एक जैसा हर टाइम नहीं होता ना, तो ठीक है इस पर क्या ही
टच में हो अभिषेक के साथ कि नहीं?
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल टच में है।
एंड वो भी तुम्हारी तरह मुझे बोलते हैं भैया भैया, तुम दोनों में एक चीज है, दोनों भैया एक ही स्टाइल में बोलते हो। अभी लैंड खरीद लिया है, बहुत मंटाल तो कमाया होगा, अब शुरू हो गया होगा, पहले भी कमाती थी।
हाँ हाँ
और क्या क्या चीजें खरीदी हो ताकि हम भी गर्व महसूस करें। गाड़ी आ गई नहीं,
हाँ, मर्सिडीज़ खरीद ली, उसके बाद घर ले लिया, और अभी मुंबई में भी घर लेने का बात चल रहा है, प्लान कर रहे हैं हम लोग।
क्या बात है। एंड एंड कोई फाइनेंशियली एडवाइस करता है कि खुद दिल से करते हैं?
नहीं नहीं, अभी अभी सीए रखे हुए हैं, अभी सब कुछ अकेले में रहता दिमाग काम करेगा आपको लग रहा है। अभी तो भाई भी है, सीए भी है, और भी थोड़ा सजेशन ले लेते हैं अपने मैनेजर से, क्योंकि अकेले मेरे से पैसा हम कमा रहे हैं, बस खर्चा कैसे कहाँ करना है ये हमको पता नहीं चलता है।
खर्चा करती हो अच्छा कि नहीं अपने ऊपर?
अपने ऊपर हाँ करते हैं, बट अभी भी मेरे को थोड़ा वो थोड़ा फिर भी सेविंग करके मेरे को लगता है कि ठीक है थोड़ा और फैमिली भी है और भी थोड़ा, ऐसा नहीं कि हाँ बहुत कमा रहे हो तो उड़ाओ, ऐसा वाला मेरा सीन नहीं। मेरा अभी भी ये ठीक है, थोड़ा मैनेज करके चलो, क्योंकि और भी यही चीज़ अगर हम ज़्यादा जो उड़ाएंगे वो किसी का कर दो कुछ तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है।
इनफैक्ट मैंने सुना है कि तुम अपने बर्थडे पर बच्चों के साथ टाइम बिता रही थी, या जीतने के बाद, झलक जीतने के बाद तुम बच्चों के साथ टाइम स्पेंड कर
झलक, हाँ हाँ हाँ, झलक के जीतने के पहले भी गए थे हम उन लोग के पास, और फिर जीतने के बाद भी। और बर्थडे के दिन तो शायद हम ये किए थे, ग्यारह लड़कियों का स्पॉन्सरशिप किए थे स्टडी, ग्यारह साल के लिए।
ये ये जो तुम बच्चों के लिए करती हो, कहीं तुम्हें जब ये बच्चों को मिलती हो तो लगता है कि इनमें Manisha Rani कोई छुपा हुआ है?
हाँ, वो लोग बहुत टैलेंटेड है। लाइक जब हम वो बस्ती जाते हैं, कोई बोलती है दीदी हम भी आपके जैसा डांस करते हैं, हमको भी ये, मतलब मेरा मानना है कि टैलेंट तो कहीं भी हो जाता है, चाहे वो टैलेंट कभी भी गरीबी और अमीरी देख के नहीं आता है, टैलेंट जिसके अंदर वो आ ही जाएगा। और वो बच्चे सब इतने प्यारे, और मेरे को लगता है हम जब भी जाते हैं वो बस्ती में सब हमको ऐसे पहचान गए कि अरे मनीषा दीदी, तो जाते ही सबके चेहरे पे स्माइल आ जाता है, सब खुश हो जाते हैं और मुझे भी अच्छा लगता है उन लोगों के। देखिए एक होता है कि बहुत बड़े लोग होते हैं जो सेलेब्स होते हैं, जो बहुत सारे ऐसे करते भी डोनेट करते हैं ना पैसे वैसे, फिर चैरिटी करते हैं। बट मुझे मान मेरा मानना है कि जब लोग ऐसे बोल देते हैं ना बहुत पैसे कमा ले, अच्छा जाके बीस लाख रुपए दे दो या तीस लाख दे दो, तो ठीक है वो तो अच्छा अच्छा, अच्छा काम करते ही, लेकिन जब आप खुद से जाके उन लोगों के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करके जो फील आता है ना वो अलग ही फील होता है। मतलब उसमें I think खुशी ना दुगना तिगना और बढ़ जाता है कि हम तो चलो पैसे दे रहे हैं, कपड़े दे रहे हैं, या फिर इन लोगों के साथ इनको जो भी दे रहे हैं, बट जब उनके साथ आप टाइम टाइम स्पेंड करते हो, एक रिलेशन बनाते हो, तो और अच्छा लगता है।
वो क्या चीज़ है झलक में जो मनीषा ने बोला यार मुझे मालूम ही नहीं है कि मैं कर सकती हूँ पर मैंने किया?
एक्चुअली हमको डांस करना बचपन से पसंद था, ठीक है, पर वही वाला डांस मिरर में देख के खुद से गाना बजा के, लेकिन प्रोफेशनल हम डांस कभी, आपको भी याद है हम पिछले बार बोले थे कि मेरा बहुत सपना था कि हम कभी टैरेंस सर से डांस सीखे या फिर सरोज मैम से सीखे, लेकिन कभी मतलब पैसे नहीं थे इतना या जो भी हम नहीं कर पाए। लेकिन अब जब हम झलक आए हैं और वहाँ पे इतने बड़े बड़े कोरियोग्राफर सिखा रहे हैं और हमको हमको ये करना है, अरे हमसे नहीं होगा, अरे हमसे नहीं होगा, पर मतलब एक मेरे को पता है कि एक बार हम लोग ये किए थे dance form, Odissi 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 dance form किए थे, और पहले ही दिन जब वो डांस सिखाए थे हम बोले, हम अपने कोरियोग्राफर को घर जाके फ़ोन करके बोले कि सुनिए हम हाथ जोड़ते हैं, प्लीज़ ये डांस फॉर्म चेंज करा दीजिए, ये हमसे नहीं होने वाला है। और उस, उन्होंने खुद मतलब वो जो आई थी सिखाने वो बोली कि ये फॉर्म कम से कम दस साल लगता है लोग को सीखने में, क्योंकि उसमें एकदम पॉस्चर ऐसे होना चाहिए, आँख ये ये, मतलब हम बोले यार पाँच छः दिन में आप लोग क्या चाहते हो मेरे से, मेरे से हम लास्ट चार दिन तक रोए उस फॉर्म को लेके मेरे से नहीं होगा। फिर भी मतलब मुझे लगता है मेरा परफेक्ट थर्टी मुझे पहला उसी सॉन्ग में मिला था, मतलब उसी डांस फॉर्म में। तो धीरे धीरे मेरा कॉन्फिडेंस बिल्डअप होते गया, मतलब हमको हर बार कुछ आता था नया डांस फॉर्म और हमको लगता था कि कोई भी डांस फॉर्म आपको सीखने में लगता है टाइम, तीन साल चार साल, और यहाँ पे आपको पाँच छः दिन मिलता है। और हम हर टाइम अलग अलग डांस फॉर्म करते थे, कभी कंटेम्प्रेरी, कभी एरियल, कभी क्लासिकल, जो भी। तो मुझे फिर लगता था यार, पर कर लेते थे। एक तो एक था कि हर चीज़ ही मेरे लिए बहुत डिफ़िकल्ट था और नया नया था, पर ये है कि हाँ I am a good learner, तो हमको जो सिखाता तो फिर हम सीख लेते थे।
कभी कॉन्फिडेंस टूटा था?
हाँ टूटा, मैं तो कह रही हूँ ना कि जब कभी-कभी ऐसा होता था कि जब बहुत डांस कर लिए तो मेरा सिर दर्द करने लगता था या फिर एकदम टायर्ड हो जाते थे, फिर हमको लगता था यार ये मेरे से नहीं होगा, मतलब हम बक बक कर लेते, मेरे को माइक दे दो, हम एंटरटेन कर लेंगे, हंसा लेंगे, लेकिन ये ऐसा वाला डांस करना प्रोफेशनल, ये हमसे नहीं होने वाला है। लेकिन वही कहते हैं कि हाँ एक कितना भी एक दिल में फिर वो था नहीं मनीषा, बाहर फैंस लोग पागल है, मतलब एक डांस आया तो अरे मनीषा थी कितना अच्छा कर रहे थे, तो ना बाहर भी लोग इतना प्यार कर रहे हैं, फैमिली भी बोल रही है, तो फिर धीरे धीरे करते करते हो गया।
धनश्री हाल ही में ट्रोल हुई थी जब एक सिचुएशन आया था जब वो बहुत क्लोज हो गई थी अपने डांस पार्टनर के साथ। आ, आप पर क्या बीती, क्या आपने उनको रीच आउट किया था तब?
अ, नहीं, मेरी ऐसी पर्सनली कुछ बात तो नहीं हुई, लेकिन मेरा मानना है कि जो ट्रॉलर होते हैं वो, मतलब जब लड़की का कोई बात होता है तो पहली बात तो डांस वांस जब लोग एक जगह पे रहते हैं तो एक ये नहीं होता कि लोग गलत इंटेंशन से ही किसी को पकड़ रहे हैं या फिर हक कर रहे हैं, वो एक फीलिंग होता है कि लोग एक इतना एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड किए हैं, या फिर कोई दोस्त भी हो सकता है, कोई भाई भी हो सकता है, पर पता नहीं ये ट्रॉलर क्या ही सोच के ट्रॉल करते हैं। और जब लड़की का बात आता है तो थोड़ा तो उनको सोच समझ के कॉमेंट्स करना चाहिए, और लड़की के मामले में तो हम थोड़ी थोड़ी ज़्यादा ऐसे सेंसिटिव और हम फील कर सकते हैं कि कोई लड़की को ऐसे ना बोले क्योंकि ऑलरेडी शी इज़ मैरिड और उस उनके पति हैं, उन, उनसे इतना प्यार करते हैं, तो आई थिंक इतना तो जब उनके पति को प्रॉब्लम नहीं है, वो चीज़ों को समझ रहे कि ठीक है यार अब हम लोग इस फील्ड में हैं कि तो डांस पार्टनर भी मिलेंगे, अलग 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 लोगों के साथ काम करना पड़ेगा, तो, तो इतने तो लोगों को भी इतना चीज़ समझना चाहिए। बट अभी फैंस लोग का क्या ना, ट्रॉलर लोग, उन लोगों को बस एक पॉइंट चाहिए किसी पे भी उंगली उठाने का। बट मुझे लगता है जो समझदार लोग हैं इस चीज़ पे ज़्यादा नोटिस नहीं करेंगे, क्योंकि दे नो कि ठीक है यार इस फील्ड में आए तो काम तो करना ही पड़ेगा।
तो बिग बॉस ओटीटी खत्म हो गया, बिग बॉस टीवी वाला शुरू हो गया, तब भी Manisha Rani के वीडियोस फीड में आ रहे हैं। माने करंट बिग बॉस चल रहा है, पुराना बिग बॉस जनरली क्या होता है वो थोड़ा कम हो जाता है क्योंकि नया वाला शुरू हो गया है, तब भी आ रहे थे, तब भी आ रहे थे।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
मैंने कहा क्या इंपैक्ट छोड़ा है लड़की ने यार, अभी तक वीडियोस चालू है। जब आप ये टीवी वाला बिग बॉस देख रही थी, कौन से लोगों के साथ आप बहुत रिलेट कर पा रही थी, जिनके साथ आप जुड़ गई इमोशनली या हार्ट टू हार्ट देखते वक्त?
ये बिल्कुल सच बोलेंगे हम, ये वाला सीज़न बिल्कुल भी नहीं देखे हैं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि निकलने के बाद इतना काम वाम तो हम बिल्कुल, और एक होता ना कि बिग बॉस जाने से पहले वो इच्छा रहता है, अब तो आके निकल गए तो यार ठीक है बिग बॉस हो गया। हाँ ये कह सकते हैं कि रील्स पे आते थे, फीड पे कुछ कुछ कभी कभी, तो रील्स पे देखे हैं थोड़ा बहुत लोगों का, जैसे थोड़ा बहुत पता कि जैसे अर्चना दी है, अंकिता लोखंडे, अंकिता लोखंडे ना, हाँ कभी कभी उनकी फाइट होती थी उनके हस्बैंड से, या अभिषेक कभी चिल्ला देता था, फिर तो ऐसे ऐसे कुछ कुछ आते थे। बट जहाँ तक मुझे पता चला कि अभिषेक ने अच्छा खेला, फिर मुनव्वर ने भी अच्छा गेम खेला, मतलब जो हम दो नाम ज़्यादा सुन रहे थे वो मुनव्वर और अभिषेक ही था। तो फिर मुझसे पूछ, पूछा भी गया तो तुम यही बोले थे कि हाँ मुझे लगता है कि अभिषेक और मुनव्वर आना चाहिए, वही दोनों आए भी थे।
पर एक थॉट है, लोग कहते हैं कि इस वाले बिग बॉस में पर्सनल लाइव्स आने लगे बाहर। उन लोगों ने कहा पहले वाले बिग बॉस में से कभी होता नहीं था कि पर्सनल लाइफ जो बाहर होती है उसको अंदर लेके आके, ऐसा कभी होता नहीं था।
हम्म, हम्म, हम्म।
इस बार हुआ था। और एक सेगमेंट है, एक बहुत बड़ा सेगमेंट है कि यार गेम खिलवाओ अंदर, लड़ाई झगड़ा अंदर हो, सब चीज अंदर हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, पर बाहर के किसी का अफेयर हो, किसी का कुछ भी हो, वो नहीं लाना चाहिए था। आप भी इस बात पर यकीन मानती हैं?
आ, बिल्कुल हम अग्री करते हैं कि किसी का भी पर्सनल लाइफ है तो ऐसे तो नहीं करना चाहिए कि जैसे मे बी ईशा के साथ भी हुआ था कि वो अंदर है और उसके बॉयफ्रेंड को बुला लिया गया, तो मतलब उसको पता ही नहीं कि मेरा बॉयफ्रेंड बॉयफ्रेंड आने वाला है। या फिर मुनव्वर के साथ भी हुआ कि उसकी एक्स गर्लफ्रेंड आ गई या जो भी, आई थिंक ऐसा हुआ था ना शायद कुछ, हाँ। तो ये सब तो नहीं होना चाहिए। बट मुझे लगता है फिर यही है कि बिग बॉस शो ही ऐसा है कि लोग को, इसीलिए तो लोग डरते हैं जाने से, मतलब उनको पता है कि अगर हम जाएंगे तो लोग पूरा हिस्ट्री निकाल देता है बिग बॉस में जो भी जाता है कि कौन क्या किया है, कैसा है, क्या नहीं है। तो आई थिंक बिग बॉस किसी का नहीं सुनता है, बिग बॉस को बस टीआरपी चाहिए भाई, जैसे भी चाहिए हमको। तो
नहीं, पर आपके सीजन के टाइम पे थोड़ी उन लोगों ने बाहर की कुंडली निकाल के डाली थी इस शो में।
तो हम बाहर की कुंडली होनी भी तो चाहिए ना, निकाल लेते मेरा कुंडली।
<laughs>
<laughs> निकाल लेते मेरा कुंडली, कुछ निकल जाता तो फिर मान जाते हैं। तो मेरा ये मानना है कि ठीक है कि ये चीज़ बिल्कुल है कि ऐसा नहीं करना चाहिए बिग बॉस को। एटलीस्ट मेरा मानना है कि जो जा रहे हैं उनको भी ये चीज़, बट आई थिंक उनको भी क्या ही पता रहेगा कि बिग बॉस ऐसा कुछ कर देंगे। तो ये चीज़ तो सरासर कहीं ना कहीं गलत है कि अगर आप जा रहे हो अंदर तो किसी के पर्सनल, किसी को ऐसे भेज के किसी का इमेज ऐसा, तो ये चीज़ से तो मैं हम बिल्कुल अग्री नहीं करते हैं। बट फिर वही है ना कि बिग बॉस है वो, कहीं ना कहीं लोग को इतना पता है कि जब कोई बिग बॉस में जाता है तो उसका कुछ भी नहीं रह जाता है, उसको सब बताना ही पड़ता है कि वो क्या किया है, क्या है, क्या, मतलब कहीं ना कहीं बिग बॉस सब निकाल देता है। मतलब हम भी खुद रहें तो।
जी हाँ दोस्तों, मेरा खुद का merchandise, Angaar merchandise, jumpers, T shirts, hoodies, mugs, ये सब आपको मिलेंगे इस लिंक पर, which is angaar dot store. यहां पर क्लिक करिए, link of this is also in the description, uh, जो आपको मिलेगा इस वीडियो के नीचे।
बिग बॉस में हमेशा सच बोला है,
बिल्कुल सच बोला।
कभी झूठ नहीं बोला।
नहीं देखिए, अब हम ये नहीं बोलेंगे कि हम एकदम महा-, महान हैं, हम झूठ बोलते हैं, बिल्कुल बोलते हैं, बट जो झूठ मस्ती मजाक फन, ऐसा झूठ नहीं बोलते जिससे कभी किसी का दिल दुखे, या फिर ऐसा झूठ कि हाँ ये झूठ बोल के हम अपना काम निकलवा लिए, वैसा वाला झूठ नहीं बोलते हैं। I am honest कि हाँ हम अपने फैंस के साथ झूठ नहीं बोल सकते, अपने काम को लेके झूठ नहीं बोल सकते हैं। इवन आप मेरा ये वाला व्लॉग देखिएगा, बिहार वाला जो व्लॉग है जिसमें हम लैंड लिए हैं, तो ज़मीन ऐसी था ढाई कट्ठा, और एक और बगल में ज़मीन ब-, बन रहा था, और वो दोनों मिला के पाँच कट्ठा हो जाता, बहुत बड़ा ज़मीन। और हम आके बोले भी पापा को, पापा ये वाला भी खरीद लेते हैं ना तो कितना बड़ा ज़मीन हो जाता है। और मेरी बहन व्लॉग में बोल भी रही है कि गाइस देखिए ये पूरा ज़मीन हम लोग का है। और हम बोले कि अरे बहन इतना मत फेंको, जितना है उतना ही बताओ। गाइस देखिए अभी हम करोड़पति हुए हैं, अरबपति नहीं हुए। तो हम तो हम मतलब I believe कि हम शो ऑफ नहीं करते, मेरे पास जितना है हम उतना ही दिखाते हैं। कितने लोग सोशल मीडिया में अगर दो है तो चार बता देंगे, चार है तो दस बता देंगे, तो बट I believe कि मेरे पास जो है उतना है और हम उतने में बहुत खुश हैं।
तो ये मैं जनरल में पूछ रहा हूं, बट एक एग्जाम्पल दूंगा, बट जनरल में आप बताना। बड़ी मुद्दे की बात कही आपने। मैंने टेलीविजन में भी देखा हुआ है, टेलीविजन एक्टर्स है, कभी मैं किसी के घर गया हूं और मैंने कहा वाह क्या घर है, और बाद में दस दिन बाद पता चलता है कि उनका चेक बाउंस हो गया, किसी को करोड़ों रुपए देने हैं। कभी कभार मैंने देखा एक टीवी एक्टर दो दो बॉडीगार्ड लेके घूम रहे जो पेरोल पे है, और बाद में पता चला कि पैसे देने मार्केट में, पुलिस केस लग गया या कुछ हो गया ऐसे। तो एक डिबेट चल रहा था सोशल मीडिया में कि क्यों इन्फ्लुएंसर जो होते हैं, जो पॉपुलर बनना चाहते हैं सोशल मीडिया पर, ज़्यादा दिखाते हैं। मुझे लगता है जब आप ज़्यादा दिखाते हो तो मेंटल प्रेशर आप खुद पे डालते हो।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
इस पर क्या कहना है, क्या कहना चाहते हो उन लोगों को कि you know what, उतना ही दिखाओ जितना ज़रूरी है, या फिर वाकई में ज़्यादा दिखाना ज़रूरी है?
बिल्कुल भी ज़्यादा दिखाना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आप ज़्यादा दिखाने के चक्कर में रहोगे तो आप खुद पागल हो जाओगे। आप दूसरों को तो पागल कर रहे हैं दिखाने के लिए, और दूसरे लोग भी ना, क्या होता है ना, सोशल मीडिया अच्छी चीज़ों में भी इंस्पायर करता है, ख़राब चीज़ों में भी इंस्पायर करता है। जब लोग कोई किसी का वीडियो देख रहा है कि अरे ये लंदन पेरिस घूम रहा है और वो नॉर्मल फैमिली से है, तो वो लोग को भी ऐसा होता है यार कि ये घूम रहे हैं, हम क्यों नहीं घूम रहे हैं, होता है ना ऐसा, यार इसके पास ये कार है मेरे पास क्यों नहीं है। बट मुझे लगता है कि आप जितने रियल बन के रहो, अगर आप लोग को दिखा दोगे ठीक है हम बहुत फेमस है लेकिन ठीक है मेरे पास इतना ही है, तो लोग ये भी कह सकते हैं अरे देखो इसके पास इतना, ये ऐसे घूमते हैं, अरे ये कभी कभी कार की जगह ऑटो में भी घूम लेते हैं, तो they can relate कि ठीक है यार ये लोग भी ऐसे हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि इंसान का तीन सौ पचहत्तर दिन वो एकदम अच्छे से ही जिए, कभी कदार ऊपर नीचे हो जाता है। और मेरा तो मानना है कि नहीं, हम इस चीज़ में बिल्कुल भी बिलीव नहीं करते दिखावे में।
क्योंकि ठीक है हम इंसान हैं, हम जित आप इस चीज़ में लोगों को दिखाओ कि आप बहुत खुश हो। अगर आपको इंस्पायर करना है तो इस चीज़ में दिखाओ कि हमको भगवान जितना दिया है, हम ये इच्छा रखते हैं कि मुझे लाइफ में और पैसे कमाने हैं। आज मेरे पास एक घर हो गया, हमको कल दो घर लेना है, एक से हमको तीन कार लेना है, लेकिन अभी भी जो मेरे पास मिला है हम उसमें भी बहुत खुश है, बहुत खुश है क्योंकि क्योंकि मुझे पता है कि कुछ लोग हैं जो कैसे लाइफ जीते हैं, जिसके पास कुछ भी नहीं है, तो हम अपनी लाइफ से बहुत खुश है। और हम इतने इतना होने के बाद भी हम और दिखाएंगे झूठ का कि यार मेरे पास तो हम फेंक देगा जगह चार लंबरगिनी और पाँच, तो ये <laughs> ऐसा नहीं है। मेरा खास करके मानना है कि हम दिखावे में बिलीव नहीं करते। हम लोगों को भी यही सजेस्ट करेंगे, जो भी इन्फ्लुएंसर्स हैं, जो भी है, जितना दिया भगवान, ये हो ये होता है कभी कभी कि आज जैसे मेरे पास बहुत पैसा हो गया और कल के दिन थोड़ा डाउन हो जाता है तो लोग को लगता है यार एक टाइम तो हम बहुत दिखा चुके हैं। एक होता है ना कि हम एक टाइम इतना दिखा चुके हैं लेकिन आज मेरे पास नहीं है तो मेरा इमेज डाउन हो जाएगा, या लोग सोचेंगे अरे अब तो तुम्हारा दिन चला गया, टाइम खत्म हो गया। बट अगर आप उस टाइम भी दिखाओगे कि आज शायद हम पहले से कम कमा रहे हैं या फिर हम पहले से थोड़ा नॉर्मल लाइफ जी रहे हैं, लेकिन आज भी हम उतना ही खुश हैं जितना हम पहले थे, तब भी लोग कोई फिर आपको वो नहीं समझेगा कि यार, आपको लोग बोलेगा यार क्या इंसान है यार, इसको तो घंटा फर्क ही नहीं पड़ता यार, ये कैसे भी रहे। तो I believe in that thing कि आपके पास जितना आप उतने में खुश रहो और आप, आप उतना ही दिखाओ।
आ, जैसे कुछ दिन पहले मैं एक इन्फ्लुएंसर से मिला था, तो उन्होंने मुझे दिखाया अपना Instagram, तो यार मैंने देखा, मैंने कहा वाह वाह वाह।
हम्म।
तो मैंने उनसे पूछा सवाल कि यार बहुत कमा लेते हो, तो पर्सनल लेवल में उन्होंने मुझे बोला एक साल से उन्होंने कमाया नहीं है।
हम्म।
उन्होंने कहा सोशल मीडिया में अब ब्रांड्स कम हो चुकी है, उनके अनुसार कम हो चुकी है ब्रांड्स।
हम्म।
और बोल रहे यार एक साल से मेरा कमाई बहुत गिर गया है। पर मैंने कहा ये तुम मुझे अभी बता रहे हो, मैंने देखा तुम्हारा फीड, ये तो लग रहा है कि मैंने भाई तुम राजाओं के राजा हो।
हम्म।
और मुझे उसके लिए अफसोस होने लगा। और लोग इतना झूठ प्रोजेक्ट करते, तभी तो ये डिप्रेशन ये सारी बातें शुरू हो जाती है यार।
हम बताते हैं, मेरा रिसेंटली एक ब्लॉग था जिसमें हम चश्मा पहने थे और हम पहने ही हैं, डायमंड का कुछ सेट पहने थे। तो हमने गाइस देखिए मैं डायमंड का सेट पहनी हूँ, कैसा लग रहा है, बट सुनिए इसको रियल डायमंड नहीं समझिएगा, ये डायमंड का कॉपी है। तो उस पर मेरे फैंस ऐसे क्लिप निकाल के बोल रहे थे कि यार मनीषा कितनी रियल, यार ये भी बता देती है कि ये इसका कॉपी पहनी हुई है, या इवन हम कभी कोई चश्मा भी पहन ले ये उसका भी कॉपी रहता है।
हम्म।
तो अब हम ये नहीं बताने के लिए बता रहे कि हम बहुत महान हैं, बहुत सच्ची लड़की है, हम फन वे में ही बोलते हैं कि गाइस देखिए आज हम प्राडा पहने हैं, पर गाइस हम कॉपी पहने हैं, मतलब वो हम फन में भी बोलते हैं और शायद उस टाइम मेरा निकल जाता है क्योंकि हम है ही ऐसे कि मेरे से ना झूठ बोला नहीं जाता है, मतलब हम जो हैं जैसी। और अगर हम कभी कोई फाइव स्टार होटल में गए हैं और हमको पता है ये बहुत अच्छा प्रॉपर्टी, तो हम बोल भी देते गाइस हम हयात आए गाइस, इतना महंगा गाइस, मतलब हम वहाँ भी गए तो हम बता देते हैं कि हाँ हम ऐसी जगह आए, क्योंकि वो खुशी होता है कि यार हम आज इतने बड़े होटल होटल में हैं। अब हम इस चीज़ में शो ऑफ नहीं करना चाहते कि हम फाइव स्टार हैं, हम अपना खुशी दिखाना चाहते हैं कि यार हम फाइव स्टार होटल में आए हैं, इतना अच्छा प्रॉपर्टी, हम खुश हैं। तो मेरा मानना है कि मेरे लिए दोनों चीज़, अगर हम कभी बहुत हाई फाई लाइफ भी जी रहे हैं वो भी हम दिखाते हैं, कभी नॉर्मल लाइफ भी जी रहे हैं वो भी दिखाते हैं, हम कॉपी भी पहनते हैं तो भी दिखाते हैं। आप अभी रिसेंट का बताते हैं, हम एक मॉल गए और ऐसे ही गॉगल्स का शॉप में गए, चश्मे चश्मा वश्मा जो रहता है वहाँ पे मैं ऐसे ही ट्राई कर रहे थे, मेरा फ्रेंड ले रहा था, उसको पता है ब्रांड ब्रांड वही खरीदता है। फिर एक चश्मा हम उठाए प्राडा का, अब पहने अलग ही सुंदर लग रहे। हम बोले कितने का, तो बोला थर्टी फोर थाउजेंड। हम बोले यार थर्टी फोर, आज तक तो हम इतना महंगा चश्मा अपने पैसे से तो नहीं खरीदे, मेरे फैंस एक दो गिफ्ट किए हैं, एक सत्ताईस हज़ार का, एक बाईस हज़ार का मेरे फैंस ने गिफ्ट किया था, हम अपने से नहीं खरीदे थे। फिर हम वो बोला ले लोगी क्या, हमने अच्छा तो बहुत लग रहा है। फिर हम बोले यार छोड़ना, इतना वेस्ट करना एक चश्मे पे। फिर हम निकले, फिर हम बोले यार एयरपोर्ट पे जाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। वो बोला यार तुम इतना कमा रही हो, अब भी इतना सोचती हो। हमने भाग साला भाई ऐसा बात बोल दिया तो हम ले ये लेते हैं। फिर हम अंदर गए, फिर हम पहने तो हम फिर एक खरीद लिए। फिर हम बोले चल कभी कभी अपने लिए भी खरीद लो, पर वो हम मतलब वो हम बोल भी रहते हैं कि यार हम ये स्टोरी ज़रूर डालेंगे कि पहला इतना महंगा चश्मा मैंने अपने पैसे से ख़रीदा। कि मेरे को वो लगा कि यार इतना महंगा, फिर बोले अच्छा ठीक है लोग ब्रांड ब्रांड का पहनते हैं, क्योंकि ब्रांड का कहीं ना कहीं वो एक अलग ही, हम मतलब एयरपोर्ट पे भी गए तो मेरा चेहरा सच में चमक रहा था, अलग ही सुंदर लग रहा था। तो बोले हाँ यार आज समझ में आया, वरना तो हम पहले बोलते थे यार ये चश्मा तो लोखंड वाला में दो सौ में मिलता है, क्या ही फ़र्क है यार। लेकिन आज फ़र्क समझ में आ रहा था ब्रांड का और लोखंड वाला का दो सौ वाला चश्मा का।
मैं जस्ट आउट ऑफ क्यूरियोसिटी पूछ रहा हूँ, ठीक है, हालांकि मुझे खुद नहीं मालूम है मैं क्या ब्रांड पहन रहा हूँ ऊपर से नीचे। कभी कभार वाइफ रख देती है, पहन लेता हूँ, स्टाइलिश रख देता है, पहन लेता हूँ।
हाँ
तो अभी ये जो पहन के आई वो ब्रांडेड कपड़ा कि नॉन ब्रांडेड कपड़ा?
नहीं नहीं यार, ये भी ज़ारा है और ये भी ज़ारा है।
आ! तो मैंने अभी अभी थोड़ा ब्रांड व्रांड माइक अहमियत रखती है।
हाँ। नहीं नहीं आ, नहीं नहीं अभी क्या है ना हम बताते अभी कसम से मेरे को ब्रांड इतना पहले नहीं समझ में आता था, लेकिन अब जब जैसे हम कभी-कभी लोखंड वाला में जाके खुद से खरीद लेते हैं एक कपड़ा, जैसे अभी हम मेरा एक शूट था चंडीगढ़ में, तो हम एयरपोर्ट लुक के लिए गए और ख़रीद लिए, वो भी चार पाँच हज़ार में नॉर्मल खरीद लिए। अब घर आए और हम पहन के देख रहे हैं तो ना अच्छा नहीं लग रहा। मेरी मैनेजर बोलती दीदी मज़ा नहीं आ रहा। फिर ये ज़ारा का था और ये ज़ारा का था, हम पहने बोले देखिए अब अच्छा लग रहा है। बोले वो अब ऐसा हो गया क्या? बोली हाँ अब आप बंद, बंद कर दीजिए बाहर का लेने, मतलब ब्रांड से एक ऐसा होता है ना चेहरा अलग ही साइन करता है। फिर हम बोले ठीक है, बट ऐसा मेरा कुछ फिक्स नहीं कि ब्रांड ही पहनना है, हम कभी-कभी, बट एक कहीं ना कहीं ये चीज़ है कि ब्रांड में, ब्रांड पहनने के बाद थोड़ा तो आप और ऐसे इन्हेंस हो के आता है आपकी पर्सनालिटी।
तो पहले गुची जो है, जी you see सी आई है स्पेलिंग, लोखंडवाला मार्केट में जी you see सी सी तीन सी आई भी मिलता है, माने फर्स्ट कॉपी मिलता है, बट अगर ध्यान से आप देखो आपको समझ आता है, बट दिखने में तो दूर से लगता है कि यही है।
अच्छा। ओके ओके।
तो फर्स्ट कॉपीज खरीदी थी वहां पे?
नहीं नहीं अभी तो बस एक दो बार ज़ारा से खरीदे, कभी कभी कॉपी भी खरीद लेते हैं, ऐसा कुछ नहीं। अभी तो स्टाइलिंग, स्टाइलिंग के लिए भी स्टाइलिस्ट हैं, तो कभी कभी कुछ दे देते हैं, तो उसमें भी हम इतना नहीं पूछते हैं, हमको लगा कि पैसा लिया है तो कुछ अच्छा ही देगा इसीलिए। <laughs> तो उसमें भी हम नहीं पूछते ब्रांड है या क्या, हम बोले ठीक है पैसे दे रहे तो कुछ ना कुछ तो अच्छा ही होगा वो, इसीलिए।
अरे तो अभी कहीं पे भी जाते हो तो लोग आजू बाजू आके खड़े हो जाते हैं।
हाँ अभी भी हम परसों शायद कल ही आया ना चंडीगढ़ से रात में, तो यहाँ भी मुंबई एयरपोर्ट में बहुत सारे लोग आ गए। और मेरे को मुंबई में जब आते हैं ना आसपास तो मुझे ज़्यादा खुशी होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं छोटे शहर का क्या हो जाता है ना, उनके लिए सेलेब्स थोड़ा वो है कि यार बहुत रेयर दिखते हैं। जैसे हमारे बिहार में भी घर के बाहर लाइन लगा हुआ है, या फिर पटना में भी तुरंत भीड़ हो जाता है, क्योंकि उनके लिए ऐसा है कि Manisha Rani नहीं दिखेगी हमेशा, साल में एक बार या फिर बहुत कम। लेकिन मुंबई में जहाँ पे पता है कि सब सेलेब्स यहाँ कहीं ना कहीं थोड़ा नॉर्मल है, सब घूमते हैं, सब मिल जाते हैं। जब यहाँ पे कोई ऐसे फ़ोटो आके लेता है साथ में सेल्फी या फिर, तो यहाँ पे और ज़्यादा खुशी मिलता है कि अरे मुंबई में हमको लोग पहचानते हैं, मुंबई में, क्योंकि मुंबई में बहुत लोग ऐसे भाव भी नहीं देते ना सेलेब्स को, अरे भाव सेलेब्स से है ठीक है हम अपने सेलेब्स से। मुंबई में हर इंसान खुद में ही सेलेब्स है तो क्या, तो वो वाला सीन है।
हाँ।
तो बट अभी वही अच्छा लगता है ना कि जब एयरपोर्ट में एयरपोर्ट में जब आए तो बहुत सारी आंटी अंकल लड़के लोग सब आके सेल्फी ले रहे, तो अच्छा लगा मेरे को उस टाइम भी।
तो अभी तुम और बिंदास बोलना, अगर तुम अकेले जाओ लोखंडवाला मार्केट में, क्योंकि उसके इर्द गिर्द ही हम लोग सब रहते हैं, तो अकेले जा पाओगे?
हम्म। हम्म। हम एक्चुअली अभी ऐसा हो गया ना कि मेरे साथ इतने सारे लोग हो गए हैं, जैसे मेरी मेकअप आर्टिस्ट, मेरे मैनेजर, तो कोई ना कोई ऐसे मेरे साथ रहते ही रहते हैं।
अकेले शॉपिंग कर पाओगे?
तो अभी ऐसा दिन आ ही नहीं रहा है कि अकेले मुझे जाना पड़े।
नहीं, पर अगर अकेले जाते हो तो चल पाओगी अकेले कि इधर मनीषा मनीषा वो होता है?
हाँ। हो जाएगा, होता है, होता है। अगर कभी कभी ऐसा होता है मैं मास्क लगा के घूमती हूँ तो इतना पता नहीं चलता है, लेकिन जो एकदम कट्टर वाले फैंस है वो मास्क में भी अरे मनीषा दीदी, अरे मनीषा दीदी, हम बोले अरे यार भागो निकलो यहाँ से। कभी कभी क्या होता है ना बहुत तेल वेल लगा के रहते हैं जैसे तैसे, तो लगता है कि चलो कोई काम है तो करके निकल जाएंगे, बट ये जो फैंस है वो जिस भी हाल में रहेंगे वो पहचान ही लेंगे, चाहे घूंघट भी और लोग बोल देंगे Manisha Rani है ये।
मुझे याद है पहली बार जब तुम मुझसे मिली थी तो मेरे, मुझे मेरे बिल्डिंग के नीचे एक रेस्टोरेंट में मिलने आई थी, वो भी तेल वेल सबके साथ, तब भी क्यूट लग रही थी तुम बाय द वे.
हम्म, हम्म।
हाँ, तेल भी अच्छा लगता है, सो there is no problem.
हम्म।
तो अब क्या चाहती हो लाइफ से? बॉलीवुड तो है ही, राइट, बट कभी कभार जब नॉन स्टॉप काम करती हो, लोग आते हैं, फोटो खींचते, मैंने कभी कभार सेलेब से जाना है कि वो इरिटेट भी हो जाते हैं कि अरे बहुत हो रहा है, मैं थकी हूँ, फैन समझ क्यों नहीं रहा है, वो कभी होता है?
देखिए मेरे साथ इसमें कम होता है क्योंकि एक तो हम नई नई बने हैं, ठीक है। <laughs> एक इंसान जब थोड़ा पुराना हो जाता है तो थक भी जाता है ये सब चीज़ों से, और इसमें कोई गलत बात भी नहीं, हम समझ सकते हैं कि जब एक टाइम पे इंसान बहुत एक चीज़ कर लेता है ना तो कहीं ना कहीं उसको थोड़ा रिलैक्स चाहिए होता है लाइफ में, रेस्ट चाहिए होता है। बट मेरे साथ और मेरा दो सीन है, एक तो मुझे पता है कि हम जो भी बने हैं कहीं ना कहीं मेरे फैंस के वजह से बने, क्योंकि मेरे जैसे ऐसी बहुत सारी आम लड़की है जो बिहार में है, या फिर वो भी ऐसा नहीं कि स्ट्रगल कर रही है, बहुत लड़की लोग मेहनत करती है, स्ट्रगल करती है, लेकिन जो मुझे सपोर्ट और जो प्यार मिला है कहीं ना कहीं सारे फैंस के वजह से मिला है। तो मेरे अंदर हम थके मरे भी रहते हैं और सामने से कोई बोलता ना मनीषा एक फ़ोटो, हाँ ले लीजिए, क्योंकि मेरे को मेरे मैनेजर लोग बोलते रहे दीदी चलिए ना थके, बोले नहीं यार फैंस को ना ना नहीं बोला जाता, क्योंकि हम जब भी उन लोगों को देखते हैं तो ऐसा दिल से लगता है कि आज हम जो है ये इनकी वजह से ही हैं। तो हम जिनकी वजह से हैं, शायद मेरे से कोई मेरे फ्रेंड जो बहुत क्लोज बने या कोई बड़े लोग हैं वो थोड़ा मेरे को बोले तो हम उनको ना बोल सकते हैं दो मिनट के लिए कि ठीक है आप ले लीजिए, बट मेरे फैंस को हम कभी ना नहीं बोल सकेंगे। मतलब मेरा ऐसा उनके साथ दिल से ऐसा प्यार भी उनके लिए है ना, और मतलब मुझे लगता है कि जो इंसान के वजह से जो लोग हमको बनाए हैं उसको हम कभी भी ऐसा, चाहे वो मेरा ये क-, काम है, मेरा कर्तव्य है उनको खुश रहना रखना, मतलब मेरे अंदर से ऐसा आता है कि हम किसी भी हाल में रहें उनको हमेशा हमको प्यार करना है। और
तो अभी टीम में कौन कौन है? पहले Manisha Rani अकेली थी, तो अभी टीम के बारे
अभी मैनेजर है, मेकअप आर्टिस्ट है, हेयर आर्टिस्ट है, स्टाइलिस्ट है, एक दो अच्छे फ्रेंड्स हैं और एक दो एडवाइज़र है, एक सीए है, एक मेरा भाई है और बस बस बस। <laughs>
माने दस लोगों की फौज है, माने इर्द गिर्द सब सही चीजों के लिए सही लोग हैं।
हाँ।
आ, अच्छा लगता है कि टीम है अभी।
हाँ, अभी अभी है, अभी I am very happy. और, और चीज़ों पे बात भी चल रही है, जैसे कभी स्टाइलिस्ट पे, कभी कभी एक में आप खुश नहीं होते, सेटिस्फाइड नहीं होते, तो अभी और भी हम लोग बात चल रही है कि थोड़ा और कुछ अच्छा फाइंड आउट करो। तो बस, बस एक है कि जो बहुत ज़रूरी चीज़ जो टीम होनी चाहिए एडवाइस के लिए, मैनेज, मैनेजर लोग वो भी हैं।
एडवाइस सबसे इंपॉर्टेंट है, जो आपको राह बताएगा कि फ्यूचर में कहाँ जाना है, वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ पक्का।
वो आपने रखा है ना पक्का? और धन सही इंसान को संभालना चाहिए, क्योंकि बहुत कहानियां सुन लेते हैं हम लोग कि यार रियलिटी शो हो गया, फिर सब खर्च हो गया, कुछ हुआ ही नहीं। तो वो सीए भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
नहीं नहीं, सीए तो रखें, और फिर मेरा भाई है ना, उसको स्पेशली यहाँ पे हम पैसे संभालने के लिए रखें कि तू हाँ <laughs> सच्ची में वो गिनता ही है, वो मेरे अकाउंट भी मेरे से ना, मेरा ऐसा नहीं, मेरा थोड़ा भूलने का भी आदत है, तो वो ठीक बराबर सारा ध्यान रखता है कि दीदी इतना पैसा दी, इतना दी, इसको दी, सारा हिसाब वही करता है मेरा।
<laughs> हाँ, तो बैठ के गिनता है वो ऐसे ऐसे। हाँ,
मतलब मेरे से इतना होता भी नहीं है, वो सब मेरा काम वही करता है।
मैंने कमाई एक सीआर से ऊपर हो गई है।
हाँ तो हुई तभी तो अभी ज़मीन भी लिया ना, वो ज़मीन तो फिर
हाँ, क्या बात है, मजा आ गया।
देने वाला जब भी देता देता छप्पर फाड़ के। <laughs>
अभी आ, मुनव्वर हाल ही में आ, वो एक रेस्टोरेंट गए थे, वो भी एक तकलीफ में गुजर रहे थे, आपको मालूम है उसके बारे में?
नहीं नहीं,
बेसिकली वो कहीं गए थे, फिर पूछताछ हुई उनके साथ भी पुलिस वालों ने।
ओके,
फिर एलविश ने ट्वीट किया कि जो भी बिग बॉस जीतता है क्या उसका बुरा वक्त हो जाता है शुरू? क्या कहना है इसमें?
I don't believe in this thing. मेरा तो अच्छा वक्त शुरू हुआ है बिग बॉस से निकलने के बाद।
अब मुझे लगता है बस इस पे ये कुछ नहीं बोलेंगे। कभी-कभी लोग, कभी-कभी इंसान सही भी रहता है, फिर भी मे बी वो गलत चीज़ों में पड़ जाता है और गलती से हो जाता है कि उसका गलती, उसका फॉल्ट नहीं होता है, फिर भी वो फंस जाता है। और कभी-कभी इंसान जो जैसा करता है उसको वैसा फल मिलता है। तो मोस्टली आई बिलीव कि आप जैसा करते हो आपको बदले में वही रिजल्ट मिलता है। वही चीज़, आप पॉजिटिव रहो, अच्छा काम करो, मेहनत करो, सब अच्छा होगा। और हार जीत ऊपर नीचे ये सब चलता रहता है। आपको अगर आपके दिल में पता है कि आप सही हो, आप सही कर रहे हो, फिर दुनिया में कोई बोलते हैं ना, कोई मेरे लाइन, मेरे लैंग्वेज में कोई माई का लाल बाप का पीला आपको अच्छा करने से रोक नहीं सकता।
अच्छा, जीतने वीतने के बाद किसी ने प्रपोज किया कि नहीं?
<laughs> अरे सिद्धार्थ मेन टॉपिक पे आ गए।
हाँ सच्चे दिल से बोलो, मैं प्रॉपर प्रपोज, ये नहीं बोल रहा हूँ कि कोई ऐसी आके अरे मैं आपसे प्यार करता हूँ वो वाला नहीं, प्रॉपर कोई लड़का अच्छा दूर से तुम्हें भी अच्छा लगा, कोई आके प्रपोज किया कि मनीषा देखो हम सीरियस है तुम्हारे बारे में, ऐसे हुआ है?
<laughs> नहीं, सच्चे में बिल्कुल नहीं, कोई भी नहीं भैया।
सच्चे दिल से बोलो, कोई भी नहीं।
बात अब क्या हो गया ना, अब ऐसे नहीं नहीं टाइम का बात नहीं है, प्यार के लिए टाइम है मेरे लिए, मेरे पास बहुत ज़रूरी है।
अब ये मत बोलो कि टाइम नहीं है यार। हाँ बहुत जरूरी है वो भी।
आई थिंक मुझे लगता है कि पैसे सब कमा लेते हैं और पैसे कमाने का मुझे लगता है कि पैसे कमाना है ठीक है, आप में टैलेंट रहेगा तो आप कमा लीजिएगा, पर मुझे लगता है वो लोग बहुत लकी हैं जिसको प्यार मिलता है, क्योंकि प्यार सबको नहीं मिलता है। तो और नहीं, ऐसे प्रपोज किसी ने नहीं किया। मेरा मान अभी क्या हो गया ना कि अभी बहुत लोग से हम खुद ही बात नहीं करते। एक होता ना जैसे कुछ पुराने लोग हैं, फ्रेंड्स हैं, तो अभी वो लोग मैसेज करते तो मैं Manisha Rani है, अभी होता ना तुम लोग का टाइम गया, वो वाला सीन है कि जब एक था तो अभी है कि इतना मेहनत कर लिए, इतना सब कुछ कर लिए, तो I also deserve someone good जो मुझे समझे संभाले।
तो एक्स बॉयफ्रेंड सब मैसेज करने लग गए अभी?
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं, मतलब, मतलब सच का अभी मेरा ऐसा है कि जब से हम बिग बॉस से निकले, काम में बिजी रहे, हम खुद ही किसी को भाव नहीं दे रहे हैं, सच्ची बताए ये वाला सीन है। और मेरा ऐसा मानना है कि ना हम दस दोस्त बनाने में बिलीव नहीं करते। अगर जैसे मेरा कोई एक दोस्त है, वो मेरे सुख दुख सब में साथ दे रहा है, तो I am happy with one male friend. अब जहाँ भी जाएंगे सब दोस्त, तुमको दोस्त नहीं बनाना है, है प्यार तो डायरेक्ट आके बोलो, देखेंगे फिर शादी ब्याह होगा, वो वाला सीन। और आज के ज़माने में क्या हो गया ना, ज़्यादा सब नहीं बोलते हैं बट नाइन्टी परसेंट आप देखते होंगे सब कुछ भी करेगा तो उसको दोस्त बन के ही रहना है। तुम प्यार कर लो, मोहब्बत कर लो, अरे हमको तो करियर पे ध्यान देना है, हमको तो ये है वो है। तो आई डोंट बिलीव, मेरा तो फिर वही है कि हम चाहे इतने सारे इन्फ्लुएंसर्स से मिलते हैं, इतने सारे एक्टर्स काम करते हैं, सेट पे मिले, सेट पे ही बात हुआ, वहीं कहानी ख़त्म, वीडियो बनाए वहीं कहानी ख़त्म। क्योंकि मेरा मानना है कि सबके साथ आपका वाइब भी नहीं मिलता है और आप कितने दोस्त बनाइएगा, एक बनाइएगा दस बनाइएगा, हमको दोस्त नहीं बनाना है। हमको ये है कि ठीक है मेरा एक दोस्त है चुना चाना, I am happy with that. अब जो होगा प्यार होगा और उसके बाद ब्याह होगा, अब दोस्ती नहीं करना।
नहीं, पर कभी होता है ना, इतना पैसा कमा रहे हो, अच्छा काम कर रही हो, इधर उसे भाग रही हो, जैसे वैलेंटाइंस डे हो गया तो मन लगा कि अरे यार वो एक लड़के के साथ मैं कॉफी पे जाओ जो मुझे फूल दे और बोले कि आई लव यू, ऐसी फीलिंग आती है कि नहीं?
अरे मेरे
ये तो आती होगी कि वो नहीं आती है।
नहीं नहीं, ऐसे फीलिंग्स है भर भर के, बिल्कुल है। अ, मेरा ये है ना कि हमको बिल्कुल हम चाहेंगे कि कोई अच्छा लड़का आए, बट मेरा वही मानना है कि हमसे ना वो टाइम पास वाला सीन नहीं होता। अगर कोई अच्छा लड़का मिलेगा, मुझे अभी भी याद है, अभी पापा कल कॉल किए थे, कुछ सब ऐसे वैसे का बात हो रहा है, गाड़ी ले ली, ये ले ली, सब सब यही सब बात हो रहा है कि हाँ। तो फिर पापा बोले अच्छा सुनो ना बेटा, ये सब तो बहुत ठीक है, दो साल में तुम भी शादी कर लेना ना। हम बोले पापा हमको अच्छा लड़का मिल जाएगा तो आप टेंशन मत लीजिए, हम कर लेंगे। तो
अच्छा अच्छा, अगर पापा ने लड़का ढूंढा तो उस लड़के को मिलोगी एक बार कि देखने के लिए पापा ने क्या चुना?
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल, बट मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं पापा नोज कि हम अरेंज मैरिज तो करेंगे नहीं, एक बार ज़िंदगी मिला हमको करना तो भाई लव मैरिज ही है। क्योंकि
क्यों क्या पता अरेंज में कोई अच्छा लड़का मिल जाए जिससे प्यार हो जाए यार।
हाँ तो ये भी हो सकता है मे बी, अभी we don't know the future कि अगर ऐसा भी कुछ होगा कि पापा ढूंढे और उससे मिले फिर बातचीत हुआ तो, बट मेरा वही मानना है कि हम चाहेंगे कि हम किसी को जाने पहचाने और वो मेरे से शिद्दत वाला प्यार करे, फिर हम उससे शादी करें। मतलब एक बार ज़िंदगी मिलता है और हमको ना एक ही बार पर वो एकदम लैला मजनू वाला प्यार करना है। I believe in, मतलब मेरा ऐसा होता ना कि हमको वो वाला प्यार नहीं चाहिए कि ठीक है लड़का पैसा कमा रहा है, लड़की भी पैसा कमा रही है, दोनों ठीक है, एक शादी कर ली है, लड़का लंदन जा रहा है, लड़की, और बस फॉर्मेलिटी वाला शादी ब्याह हो गया। मेरे को चाहिए कि कोई हो तो कोई देखे तो बोले यार क्या प्यार करता है लड़का भी और लड़की भी, मतलब ऐसा वाला प्यार है।
आहा,
तो <laughs> इसीलिए हम बहुत शांत हैं, हम करेंगे तो छप्पड़ फाड़ के करेंगे, नहीं करेंगे तो नहीं। मतलब मेरा ये भी है कि I am ready for, अभी बोलेंगे मेरे पिताजी देखना ले, बट मैं, मेरा ऐसा कि हम ज़िंदगी भर सिंगल रहने के लिए भी रेडी, हम शादी नहीं करेंगे, बट करेंगे तो वैसे ही लड़के से करेंगे जो बहुत प्यार करे, और वो रहना चाहिए कि हाँ प्यार वाला रिलेशन है, ऐसा नहीं कि बस फॉर्मेलिटी के लिए पैसा देख के या चेहरा देख के या फिर ऐसे शादी कर ली।
एक स्पेशल समन मिस करती हो कि लगता है कि काश हो, ऐसी फीलिंग आती है कभी?
मुझे लगता है कि अभी ये तब आएगी कि जब एक होता ना, एक एज भी होता है। अभी मेरा ऐसे हम बहुत 26, अभी जून में 26 कंप्लीट हो गई, 27 चल हाँ हाँ
कितने साल की आप? पर एज के साथ थोड़ी होता है, कभी कभार ट्वेंटी सिक्स में भी लगता है कि अरे काश कोई लड़का आए बिल्डिंग के नीचे फोन कर, अच्छा मैं वेट कर रहा हूँ, आज आज ड्राइव पे जाए, फिर हवा आ रही है बैंड स्टैंड पे।
नहीं, अभी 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 ऐसा हो गया ना, बताते हैं सिद्धार्थ भाई, अभी सच के इतना काम, इतना काम कि लगता है कि वो फीलिंग अभी भी है, बट एक होता ना कि अभी एफर्ट्स उस चीज़ पे नहीं डाल रहे क्योंकि करियर पे फोकस है। जिस दिन ऐसा होगा ना कि हाँ बहुत काम कर लिए, मतलब डेफिनेटली आज भी मेरा ऐसा है कि अब हम वैसी लड़की नहीं है, कोई कोई लड़का लड़की का क्या नाटक होता है कि नहीं कोई अच्छा लड़का भी मिल गया तो नहीं पहले अभी तो हमको करियर बनाना है, दस मूवी करना है।
हम्म,
मेरा है कि आज भी मेरे को कोई अच्छा लड़का मिलेगा तो I am ready कि ठीक है लड़का मिल गया, मेरा काम भी साथ चल रहा है और ये भी हो रहा है। और ये लोग जिसका मेंटलिटी है ना कि यार लड़का लड़की आने के बाद मेरा काम नहीं होता, मेरा मानना है तुम सही रहोगे तो तुम्हारा प्यार भी तुम्हारे साथ रहेगा और तुम्हारा काम भी साथ में चलेगा।
झलक में कोई नहीं मिला, बिग बॉस में कोई नहीं मिला,
<laughs> नहीं नहीं
गांव में कोई नहीं मिला, मुंबई में कोई नहीं मिला,
नहीं नहीं,
कहीं कुछ नहीं मिला।
वो गाना नहीं है, चाहे देखो व्हाट एवर, भूल गई गाना। हाँ, मेरा ये मानना है कि डेफिनेटली भगवान कोई ना कोई तो मेरे लिए बनाया ही होगा और जब सही वक्त आएगा तो मिल जाएगा।
अच्छा, अगर लड़का पसंद आया और पापा ने बोला ना, तब भी उस लड़के से शादी करोगे?
मुझे लगता है मेरे पापा को मेरे चॉइस पे आंख बंद करके भरोसा होगा, वो मेरी पसंद को कभी ना बोल ही नहीं सकता। उसको पता है कि उसकी बेटी जब हर चीज़ इतना परफेक्ट कर रही है तो लड़का भी परफेक्ट ढूंढेगी।
क्या बात है, थैंक यू Manisha Rani. एक ही है Manisha Rani और वो है ये।
Manisha Rani hashtag one piece.
One piece, bye.
Bye guys.